दोस्तों भले ही भारत संचार निगम लिमेटिड यानि की BSNL देश का सबसे आकरसक दूर संचार ओपरेटर नए हो लेकिन इसके बावजूद BSNL VIP या फैंसी नंबर भारत में लोगों के बीच बहुत ही ज़्यादा लोगपिरिये हैं यानि BSNL के इन फैंसी और VIP नंबर में लोगों की काफी रूची है दोस्तों वास्तों में VIP या फैंसी नंबर किसी अतिरिक लाग के साथ नहीं आते हैं लेकिन होता ये है कि इन नंबर्स को याद रखना आसान होता है दोस्तों हाली में राजस्तान के कोटा के एक आलू वैपारी ने एक फैंसी BSNL VIP नंबर खरीदा है जिसके लिए उसने 2.4 लाख रुपे की बोली लगाई है दोस्तों सुनकर बहुत हैरान करने वाली खबर लेगेगी क्योंकि किसी फो नंबर के लिए इतना अधिक भुपतान करने के लिए ये रासी काभी ज़ादा है इतना हैवी अमाउंट वो भी BSNL के नंबर को खरीदने के लिए इतना पैसा खरच कर देना भी सायद हज़म नहीं हो रहा है दोस्तों BSNL की एक रिपोर्ट के अनुसर जिस VIP नंबर के लिए वैक्ति ने बोली लगाई थी वो नंबर ये है BSNL के VIP नंबर फैंसी नंबर निलामिक काटेगरी के तैद अपनी वैबसाइट पर उपलब्द है दोस्तों BSNL के इस नंबर के लिए बोली बीस हजार रुपे से शुरू हुई थी एक पॉइंट पर ये दो लाख रुपे से उपर भी चली गई थी इस बोली में सबसे उपर कोटा का आलू वैपारी रहा जिसने नंबर को खरीदने के लिए सबसे ज़ादा 2.4 लाख रुपे की बोली लगई दोस्तों इस विजेता ने फरुका बाद में BSNL कारियाल ऐसे VIP नंबर को कलेक्ट किया है इंडिया टूडे की रिपोर्ट के मताबिक इस वैपारी के लिए यह पहला VIP फैंसी नंबर नहीं है इस से पहले भी इस वैपारी ने एक और फैंसी नंबर खरीदने के लिए लगबग एक लाख रुपे का भुगतान किया था दोस्तों लोगों के दुआरा किसी एक सिम कार्ड के लिए लाखो रुपे का भुगतान करते देखना काफी दिल्चस्प है वह भी तब जब वह नंबर सरकारी टेलिकॉम कमपनी का हो जिसकी भारत में वास्तों में 4G भी मुझूद नहीं है दोस्तों अगर आप चाहे तो आप भी BSNL की वेबसाइट पर बोली लगा कर कई सारे VIP नंबर को खरीद सकते हैं कोई भी सेलफोन नंबर चाहे वह कितना भी VIP फैंसी क्यों नहीं हो लोगों दुआरा इसके लिए बोली जाने वाली रासी को सही ही ठहराएगा ऐसे में अगर आप भी BSNL का कोई फैंसी नंबर खरीदना चाहते हैं तो BSNL की वेबसाइट पर जाकर नंबर को खरीद सकते हैं